नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारी उतुब चैनल में दोस्तो आज किस वीडियो में आपको बताऊंगा कि फेस्बुक की एक्टिविटी लोग को कैसे डिलेट करते हैं फेस्बुक एक्टिविटी लोग को डिलेट करने से पहले ये जान लेते हैं कि फेस्बुक एक्टिविटी लोग टेक्चुल में होता क्या है दोस्तों फेस्बुक में हम जितने भी एक्टिविटी करते हैं फूर एक जम्पल लाइक, कमेंट, सेयर, टेग उस सारी चीज हमारी फैस्बूक में एक जग अश्टूर होते रती है दोस्तो वीडियो को सुरू करने से पले आप से छोटी सी गुजारी से करा के इस वीडियो को लाइक करीजीये और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेखाइब आइकॉन पर किलिक करके आपर All पर Set कर दीजिए दोस्तो लाइक और सब्सक्राइब के पैसे नहीं लगते हैं सिर्फ हमें मोटिबेशन मिलते है इसलिए इस बिडियो को लाइक करके चैनल को जुरूरों सस्क्राइब किजिएगा अब आब दोस्तो चलते हैं सिधे अपने टौपिक के तरफ तो दोस्तों Facebook में एक्टिबिटी को डिलेट करने के लिए यहां फिफेस्बूक एबस को ऊपेन करते हैं छुके कि फैस्ट बुक एप्स ओपन हो जाने के बाद यहां पर आपको क्लिक करना होगा इस ढ़ीं डोट पर कि टि Such को सब्सक्कार से चत्ब आपको एक उप्संद मिलेगा से टिंग एंट प्राइबेसी तो यहां पर को सब्सक्रीः creating and privacy पे क्लिक कर देने के बाद आपको क्लिक करना होगा settings अब दोस्तों यहाँ पे scroll डाउन करके नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे आपको एक option दिखलाई दे रहा होगा activity log यही है activity log तो इसे open करते हैं activity log open कर देने के बाद आपकी Facebook में जितने भी activity होई होगी उन सभी का यहाँ पे list आजाता है जैसे कि आप देख सकते हैं मैं जितने भी post को like किया हूँ comment किया हूँ, share किया हूँ वो सभी का detail यहाँ पे आजाता है और इसको अधिक जानने के लिए यहाँ पे filter पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे categories पे क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत सारे option मिलते है all, comment, like, reaction, save आप किस टाइप के interaction देखना चाहते हैं तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं comments पे तो यहाँ पे अब हम जितने भी post पे comment किया है उन सभी का यहाँ पे हमें list मिल जाता है उस post से अपने comment को delete करने के लिए यहाँ पे click करेंगे इस तीन डोट पे और यहाँ पे आपको click कर देना होगा delete अब यहाँ से delete कर देने से उस post पे हम जो comment किये होगे वो comment delete हो जाता है इसी तरह से बारी बारी से अपने सारे comment को आप delete कर सकते हैं और इसी तरह से आप like भी किसी post पे किये हैं तो यहाँ से आप उसे unlike कर सकते हैं तो यह थी छोटी से वीडियो को facebook में अपने activity लोग को कैसे delete करें उमीड करता हूँ कि आपको यह वीडियो समझना ही होगी और आपके एक काम की होगी अगर वीडियो अच्छी लेगी तो इसे like किजिए share किजिए अपने दुस्तों मौट से facebook ग्रूप में और इसे ही simple simple वीडियो में अपने channel प्ले के आते रहता हूँ तो आप मेरी channel को जुरू सस्क्राइब कीजिएगा आपसे गुजारी से मिलते एक नई वीडियो में तब तक लेपना ख्याल रखिएगा बाई